हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and CITS welder trade channel में। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है आपकी welder trade theory question answer होने वाली है। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन जो है ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप 2006 में पूछा गया, 2003 में पूछा गया, 2008 में क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों ये सारे जितने भी क्वेश्चन आपको मैं कराऊंगा दोस्तों सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो दोस्तों वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है ताकि आपको एग्जाम में दोस्तों हेल्प मिले इस क्वेश्चनों से, ठीक है। और दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसी वीडियो आपको टाइम टाइम मिलते रहे। दोस्तों हमारे इस चैनल पे आपको welder related job, theory, practical, question answer सारी चीज़ प्रोवाइड की जाती है। तो आपने नहीं देखा तो वीडियो के Playlists चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक दोस्तों। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है तो दोस्तों आपको जो है आपसे बहुत ही कम टाइम लूँगा, सीधा मैं आपसे आपका क्वेश्चन पढ़ूंगा और सीधा आपको आंसर बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये बताना है बस Comment Box में कि आपके कितने क्वेश्चन जो इसमें से आते थे और कितने क्वेश्चन आपके ठीक हुए, ताकि आपके जो एग्जाम में आपका अपनी वैल्यू पता लग सके कि आप कहाँ पे जो है स्टैंड करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आप पढ़िए क्या है, पेनिट्रेशन की कमी का मुख्य कारण है। तो पेनिट्रेशन की कमी का मुख्य कारण क्या हो जाएगा दोस्तों, ये आपके पास चार ऑप्शन है। तो लो करंट के कारण जो है पेनिट्रेशन कम आता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे दोस्तों है आपका दूसरा क्वेश्चन, रूट में बाल बराबर गैप रह जाने का मुख्य कारण क्या है। तो रूट में जब बाल बराबर गैप रह जाता है तो उसे क्या बोलते हैं दोस्तों, उसे बोलते हैं अधिक व्यास के इलेक्ट्रोड का यूज़ करना, ठीक है। आगे दोस्तों ये तीसरा क्वेश्चन है आपका, एक धातु अचानक लगे झटके से टूट जाती है, यह किस गुण को प्रकट करती है। तो दोस्तों एक धातु अचानक लगे झटके से टूट जाती है तो कौन से गुण को प्रकट करेगी, तो दोस्तों इसका आंसर आपको हो जाएगा ब्रिटलनेस के गुण को प्रकट करेगी। आगे दोस्तों चौथा क्वेश्चन है आपका, चौथा क्वेश्चन दोस्तों आपका ये पढ़िए, निम्न निम्नलिखित नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टों में से कौन सा टेस्ट केवल सरफेस दोष को खोजने के लिए किया जाता है। तो कौन सा जो दोष है, कौन सा टेस्ट जो सरफेस दोष को खोजने के लिए करते हैं दोस्तों, वो आपका आंसर हो जाएगा लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट हो जाएगा आपका। आगे दोस्तों है आपका आयोजोड और चार, चारपी मशीन टेस्ट से संबंधित होती है। तो आयोजेड और चारपी मशीनें मशीनें डैश से संबंधित होती है, डैश टेस्ट से संबंधित होती है दोस्तों आपका, तो ये हो जाएगा इम्पैक्ट टेस्ट से संबंधित होती है। आगे दोस्तों छठा क्वेश्चन आपका, एक प्रकार के नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में टेस्ट करने वाले जॉइंट की एक साइड पर फोटोग्राफिक फिल्म लगाने की आवश्यकता होती है, टेस्ट क्या है दोस्तों, यह टेस्ट क्या हो जाएगा आपका, रेडियोग्राफिक टेस्ट कहलाएगा। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस प्रकार के टेस्ट में आवाज़ की लहरों का प्रयोग करते हैं। तो कौन से दोस्तों टेस्ट में आवाज़ की लहरों का प्रयोग करते हैं, तो इसका आंसर आपको हो जाएगा अल्ट्रासोनिक टेस्ट, ठीक है। अल्ट्रासोनिक टेस्ट से हम आवाज़ की लहरों का प्रयोग करते हैं। आगे आपका लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट डैश को खोजने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों लिक्विड पेनिट्रेशन टेस्ट डैश को खोजने के लिए करते हैं, तो कौन से किसको कौन से दोष को खोजने करते हैं? सरफेस दोष को खोजने करते हैं। वेल्डिंग के दौरान कम खर्च में किए जाने वाला महत्वपूर्ण टेस्ट निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों जो वेल्डिंग के दौरान कम खर्च में जो टेस्ट किया जाता है वो कौन सा टेस्ट आपका माना जाता है कम खर्च वाला दोस्तों? तो विजुअल इंस्पेक्शन दोस्तों, जो आप आंखों से देखकर बताते हैं वो टेस्ट आपका सबसे सस्ता पड़ता है। आगे दोस्तों दसवां क्वेश्चन आपका, किस टेस्ट में वेल्ड किए हुए जॉइंट लंबे समय के लिए जबकि जॉइंट टूट नहीं जाता बारी बारी से पुश और पुल सरफेस के अधीन होता है? तो दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा ये वाला फटिंग टेस्ट, ठीक है। आगे दोस्तों ये क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट का एक प्रकार है? तो दोस्तों कौन सा जो है नॉन डिस्ट्रक्टिव, यानी दोस्तों आपको जो मेटल है इसको बिना काटे पीटे उसका टेस्ट किया जाता है, तो कौन सा टेस्ट हो जाएगा? तो दोस्तों इसका आंसर आपको हो जाएगा अल्ट्रासोनिक टेस्ट। चित्र में दर्शाई गई मशीन में किया जाने वाला टेस्ट कौन सा? दोस्तों ये ये मशीन है एक तरह का, तो दोस्तों इस पर कौन सा टेस्ट होता है आपका? अगर ये आप फिगर बना हुआ आ जाए तो कौन सा टेस्ट करेंगे इसमें? इम्पैक्ट टेस्ट करते हैं, ठीक है। आगे दोस्तों तेरहवा आपका विजुअल इंस्पेक्शन के निम्नलिखित लाभ है। तो दोस्तों इसके विजुअल इंस्पेक्शन के निम्नलिखित लाभ क्या है? सरल, द्रुत तथा अल्प व्ययी जो है ये आपका दोस्तों ये आपका दोष हो जाएगा। आगे दोस्तों चलते हैं छठे क्वेश्चन पे, जो चौदहवें क्वेश्चन पे जो, जो आपसे 2006 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा दोष उच्च धारा के कारण होता है? तो कौन सा दोष दोस्तों उच्च धारा के कारण होता है आपका? दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा ब्लो छिद्र, ठीक है। अलाइनमेंट में पुर्जों की वेल्डिंग हेतु प्रयोग किए जाने वाला यंत्र कहलाता है। दोस्तों 2003 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो दोस्तों इसका आंसर आपका हो जाएगा वेल्डिंग जिग, ठीक है, वेल्डिंग जिग का प्रयोग करते हैं। आगे दोस्तों आपका तांबे की चादर को आर्क से वेल्डिंग करने से पूर्ण पूर्व उसमें उच्च उच्च डैश के कारण पूर्व तापन की आवश्यकता होती है। दोस्तों 2008 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ये वाला ए, ताप संचालन की। ये दोस्तों 2008 में क्वेश्चन ये भी पूछा गया। सत्रहवां क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या है। वेल्ड बीड के अंत में इलेक्ट्रोड लगभग 10 मिलीमीटर पीछे हटकर इलेक्ट्रोड कोण को 70 से 90 डिग्री पर क्रमशः बढ़ाता है। इस वेल्डिंग तरीके को निम्न कारणों से अपनाते हैं। तो दोस्तों कौन से कारण से अपनाते हैं? विकृतिपन कारणों से अपनाते हैं। आगे दोस्तों अठारहवां क्वेश्चन है ये, और 2010 में पूछा गया है। ये देखते हैं, जांचकर्ता को किस प्रकार की जांच को जांच से खतरा रहता है? तो जो जांच करता है किस प्रकार की जांच से खतरा रहता है, तो उसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ये द्रव भेदक जांच से उसको खतरा होता है। आगे दोस्तों है आपका ये वाला 2006 में क्वेश्चन पूछा गया, उन्नीसवां क्वेश्चन है ये। दोस्तों विकृतिपन नियंत्रित करने के लिए प्रस्तुत चित्र में दर्शित आर्क वेल्डिंग विधि को पहचानिए। दोस्तों ये कौन सी विधि है, जब हम इधर से वेल्डिंग करते हैं तो कौन सी विधि आपका हो जाएगा, ये दोस्तों आपका हो जाएगा पश्चे पद वेल्डिंग, ठीक है, पश्चे पद वेल्डिंग यानी दोस्तों इंग्लिश में आपका होगा बैक बैकवर्ड वेल्डिंग। आगे आपका वेल्ड किए वेल्ड किए जोड़ को दृष्टि जांच करने के लिए किस दोष को देखा जा सकता है। 2010 में क्वेश्चन ये भी पूछा गया है। तो दोस्तों कौन से दोष को देखा जाता है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा भागों का गलत समायोजन। आगे दोस्तों 21 इक्कीसवां क्वेश्चन 2006 में क्वेश्चन पूछा गया है, आर्क वेल्डिंग में विकृतिपन को एक संकुचन के संकुचन से दूसरे संकुचन में नियंत्रित करने के लिए किस विधि से रोका जा सकता है। तो किस विधि से रोका जा सकता है, ये इसका आपका आंसर हो जाएगा उचित वेल्डिंग प्रक्रम से रोका जा सकता है। आगे दोस्तों आपका बाईसवां क्वेश्चन है, बाईसवां है वेल्डिंग के दोष कौन से दोष हैं। तो वेल्डिंग के कौन से दोष हैं आपके, ये है उपरोक्त दोनों, बाह्य दोष और आंतरिक दोष दोनों उसमें होते हैं। वेल्डिंग में बाह्य दोष, वेल्डिंग के बाह्य दोष कौन से होते हैं, तो वेल्डिंग के बाह्य दोष आपका हो जाएगा दोस्तों ये वाला, उपरोक्त सभी, क्रैक, स्पैटर्स और क्रैटर्स, ये दोस्तों सारे जो है बाहरी दोष होते हैं। चौबीसवां है आपका वेल्डिंग के आंतरिक दोष कौन से होते हैं, तो वेल्डिंग के आंतरिक दोष भी उपरोक्त सभी हो जाएंगे आपके, आंतरिक रंध्रता, आंतरिक दरारें, स्लैग इंक्लूजन जो है आंतरिक दोष होते हैं जो वेल्डिंग बीड के अंदर होते हैं। पच्चीसवें आपका जोड़ के डिजाइन में कमी होना किस दोष के कारण होता है। जोड़ के डिजाइन में कमी होना किस दोष के कारण होता है, क्रैक के कारण होता है। बीड के प्रकार हैं दोस्तों, बीड के कितने प्रकार हैं, उपरोक्त सभी, समतल, उत्तल, अवतल, ये सारे दोस्तों बीड के प्रकार होते हैं। आगे दोस्तों 27 तो क्वेश्चन देखिए आपका, 27 क्या है, आर्क वेल्डिंग करते समय फिलर मेटल छिटकर छोटी बड़ी गोलियों के रूप में वेल्ड बीड के आसपास जॉब पर चिपक जाता है, यह कौन सा दोष है। दोस्तों आपने देखा होगा जब वेल्डिंग कर रहे हैं आप तो दोस्तों छोटे छोटे जो छिद्र हैं तो गोली जैसे तो चिपक जाते हो, तो कौन सा दोष हो जाएगा आपका, तो होता है आपका सपैटर्स। बीड के अंत में कौन सा दोष आता है, तो जो दोस्तों वेल्डिंग बीड करते हैं और लास्ट में दोस्तों क्या हो जाता है आपका, उसे कौन सा दोष आता है, वो क्रैटर्स हो जाता है, जो दोस्तों आपका होल हो जाता होगा। वेल्ड धातु की ऊपरी सतह को रंध्र बना देती है, यह किस दोष के कारण होता है। दोस्तों किस दोष के कारण होता है ये, सतही रंध्रता के कारण। धातु के आंतरिक संरचना में ब्लो होल्स आ जाते हैं, यह किस दोष के कारण होता है, तो किस दोष के कारण होगा आपका, आंतरिक रंध्रता के कारण होगा। आगे दोस्तों थर्टी वन है आपका, वेल्डिंग करते समय पिघले हुए बेस मेटल तथा फिलर मेटल के आप, आपस में ना मिलने के कारण कौन सा दोष आता है, तो कौन सा दोष होता है आपका दोस्तों, ये ये हो जाएगा आपका इकतीसवें का सी, लैक ऑफ फ्यूजन। आगे दोस्तों है, जब वेल्ड मेटल जोड़ की जड़ तक नहीं पहुंच पाता यह कौन सा दोष होता है। जब दोस्तों जब वेल्डिंग कर रहे हैं और जड़ तक नहीं पहुंचता तो कौन सा दोष हो जाएगा आपका, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन।
आगे दोस्तों तैंतीसवां क्वेश्चन है आपका, फिलर मेटल जब अधिक मात्रा में पिघल कर बेस मेटल की सतह पर बिना उससे फ्यूजन हुए जम जाती है, या कौन सा दोष हो जाता है? तो यह कौन सा दोष हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा ओवरलैप, जो दोस्तों उसके बाहर निकल जाता है और उसके ऊपर वेल्डिंग चिपक जाती है, वो ओवरलैप कहलाती है आपकी। जब वेल्डिंग बीड तेज़ी से ठंडी होती है तो जोड़ में कौन सा दोष आ जाता है? तो कौन सा दोष आ जाता है? अगर आपका वेल्डिंग बीड जल्दी ठंडी हो जाती है तो हो जाएगा आपका कठोर तथा भंगुर जोड़ आ जाता है। वेल्ड जोड़ों का प्रशिक्षण परीक्षण कौन सी विधि है? तो वेल्ड जोड़ों का जब परीक्षण करना होता है तो कौन सी विधि द्वारा करते हैं? इसका आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी, भंजनात्मक और अभंजनात्मक, यानी दोस्तों डिस्ट्रक्टिव और नॉन डिस्ट्रक्टिव दोनों टेस्ट से जो है आप प्रशिक्षण उसका कर सकते हैं वेल्डिंग जोड़ों का। तो दोस्तों ये मैंने आपको 35 क्वेश्चन करा दिए। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.